हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बहुत ही स्वीट और हेल्दी रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में तो स्वादिष्ट है ही। तो चलिए इस सुपर टेस्टी और हेल्दी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इन्हें बनाने के लिए हमने तीन से चार गाजर ली हैं मीडियम साइज़ की। गाजर हमने छील के अच्छे से धोकर ली है। और तीन से चार चम्मच हमने मलाई ली है घर की फ्रेश। और आधा छोटा कटोरी हमने चीनी ली है। चीनी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। और ये हमने दो चम्मच चावल और पाँच छः बादाम और दो इलायची भिगो के रख दी थी। इन्हें हम दरदरा पीस लेंगे। और ये हमने दो चम्मच देसी घी लिया है। और एक कटोरी हमने गरम किया हुआ दूध लिया है। और अब हम अपनी सभी गाजर को कद्दूकस कर लेंगे। सभी गाजर को हमने अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और उसमें दो चम्मच घी डाल देंगे। घी डालने के बाद हम अपनी सभी गाजर को इसमें डाल देंगे और कुछ देर अच्छे से गाजर को भून लेंगे। गाजर अच्छे से भुन जाने के बाद अब हम इसमें दूध डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करके एक उबाल लगाएँगे। और जो हमारे भीगे हुए चावल और बादाम थे उसका दरदरा पेस्ट बना लेंगे इस तरह से। और चावल वाले पेस्ट को कढ़ाई में डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करके इसे कुछ देर पकने देंगे। अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें अपनी चीनी डाल देंगे। चीनी को अच्छे से मिलाएँगे और फिर से कुछ देर और पकाएँगे। ये रेसिपी बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। इसे खाने के बाद आप गाजर का हलवा भूल जाएँगे और हर बार इसे ही बनवाएँगे। और ये gajar ki kheer हमारी बहुत ही झटपट से बनके तैयार हो जाती है, बिना किसी झंझट के। और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब लास्ट में हम इसमें डाल देंगे मलाई। मलाई को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे कुछ देर और लगातार चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। खीर हमारी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ये देखिए कितनी टेस्टी बनके तैयार हुई है। अब हम फटाफट से एक बाउल में खीर को निकाल लेंगे और अपनी कटोरियों में सर्व करेंगे।
ये हेल्दी और टेस्टी खीर खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। अगर ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो इसे ज़रूर ट्राई करें। और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो देखने के लिए सभी को थैंक यू. एक नई रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय।